हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो बहुत दिनों के बाद आप लोगों के सामने मैं आया हूं और जितने भी बीएड 2020-22 वाले जो बच्चे हैं और उन लोगों के लिए मैं आपको अपडेट करता रहा हूं जब तक आपका एंट्रेंस एग्जाम हुआ है, आपकी काउंसलिंग हुई है, अब आपका एडमिशन हो चुका है, अब एग्जाम की बारी है। बहुत सारे बच्चे परेशान थे कि सर जो सेमेस्टर वाइज एग्जाम होते हैं ये कब होगा, या बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में ईयरली एग्जाम होते हैं वो कब होगा। तो मैं उन सबके बारे में बताऊंगा। लेकिन अगर आप अभी तक अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मतलब आप बीएड फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिए हो और आप अपने इस चैनल को आज पहली बार देख रहे हो, इसका मतलब कि आप बहुत ज्यादा लेट हो चुके हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो थे वो चैनल लगभग जो है बहुत सारे बच्चे यानी जो बच्चे एंट्रेंस एग्जाम देकर अपना एडमिशन लिए हैं वो सारे बच्चे लगभग इसको सब्सक्राइब कर चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं किया किसी कारणवश तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको यहाँ पर पल पल की अपडेट मिलती रहेगी। अब बात करते हैं, सर हम लोगों ने काउंसलिंग करा ली, हम लोगों ने स्कॉलरशिप फॉर्म भी भर दिया है, हम लोग सब कुछ करा चुके हैं, एडमिशन भी हो चुका है। अब बात है मेन मुद्दे की, क्योंकि अब हम लोग एडमिशन करा चुके हैं। अब बात करते हैं पढ़ाई लिखाई की, क्योंकि आप पढ़ाई लिखाई करेंगे, नंबर अच्छे आएंगे तभी तो हम लोगों की कहीं पर होगी। क्योंकि आप सबको पता है कि बेसिकली यूपी में बात करें तो एकेडमिक नंबर भी जुड़ते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि हमने बीएड में एडमिशन करा लिया तो मैं शिक्षक बन गया, टीचर बन गया, नहीं, मेन काम तो अब से शुरू होता है। अब हमें पढ़ाई भी तो करनी है, पढ़ाई करेंगे तभी तो कुछ ना कुछ होगा ना। चलिए तो हम बात करते हैं इसी पर। सबसे पहले ये तो उन बच्चों के लिए जो कॉलेज वगैरह नहीं जाते हैं, प्राइवेट से बीएड कर रहे हैं। बाकी जो लोग कॉलेज जाते हैं उनके लिए भी है कि वो पढ़ाई कैसे करें, जो नहीं जाते हैं उनके लिए क्या चीजें हैं। देखो बहुत सारी यूनिवर्सिटियां आपकी यूपी में है, कोई जो है सेमेस्टर वाइज एग्जाम करवाती हैं, 4 सेमेस्टर में आपका 2 साल कंप्लीट होगा, कोई होंगी जो एक एक साल पर कराएंगी। सबसे पहले मैं सेमेस्टर वाले की बात कर दूं। अब जो है जनवरी चल रहा है, सेमेस्टर का एग्जाम जिनका सेमेस्टर वाइज होना है उनका एग्जाम मार्च से होना शुरू हो जाएगा। और कुछ कॉलेज हैं, सॉरी कुछ यूनिवर्सिटी हैं जो बोर्ड जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो भराना भी शुरू कर दिए हैं। तो आप अगर कॉलेज नहीं जा रहे हो तो आप अपने कॉलेज में कॉल करिए और पूछिए कि क्या वहां पर एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा रहा है या नहीं भरा जा रहा है, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में भरना शुरू हो चुका है। तो आप कॉल कर ले, अगर उन्होंने कहा कि हाँ भरा जा रहा है तो आप जाकर भर लीजिए। ऐसा ना हो कि आप कॉलेज भी नहीं जा रहे हो और आप किसी अपडेट से आप वंचित हो, ऐसा ना हो वहां पर एग्जामिनेशन फॉर्म भी भर जाए और आप यहाँ घर पर बैठे रहो। तो आप पल पल की अपडेट के लिए वहां कॉल करते रहिए, वो बता देंगे कब से भरा जाएगा या नहीं भरा जा रहा, भरा जा रहा, जो भी होगा वो वहां पर आपको अपडेट कर देंगे कि भरा जा रहा है तो जाकर भर दीजिए, नहीं भरा जा रहा तो बता देंगे कब तक भरा जाएगा। क्योंकि सेमेस्टर वालों का एग्जाम जो है जल्दी होगा, मार्च के लास्ट तक या कहीं कहीं पर अप्रैल में जो है वो एग्जाम होना शुरू हो जाएंगे। कुछ लोग जो हैं जिनकी ईयरली एग्जाम होती है उनके लिए बोर्ड आप भी अपने वहां पर कॉल किया करिए। अगर आप नहीं जा रहे हो तो वहां पर कॉल करके आप देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी और सारे यूनिवर्सिटी को कवर करना थोड़ा मुश्किल है, आप समझ सकते होंगे। कॉल करिए और पूछे कि एग्जामिनेशन फॉर्म कब तक भरा जाएगा, सारी चीजें जो भी। अगर कॉलेज नहीं जा रहे हो तो। बाकी जो बच्चे कॉलेज जा रहे हैं उनको तो भाई पता है, उनको तो हर एक अपडेट कॉलेज से ही मिल जाती होगी।
अगर आप नहीं जा रहे हो तो घर पे ना बैठो कि अब मेरा एडमिशन हो चुका है हम आराम से सोएं लो आराम से, ऐसा नहीं है। सारी आपको जो है अपडेट वहां से लेनी है। आप कॉल करिए, नंबर आपको होगा, जब आपको अलॉटमेंट लेटर मिला था उस अलॉटमेंट लेटर में उस कॉलेज का नाम नंबर होगा। आप बात करिए कि सर बोर्ड जो है हमारा, सॉरी एग्जामिनेशन जो फॉर्म है वो कब तक भरा जाएगा और कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस होती है, सारी चीजें वहां पर क्लियर कर लीजिए। ये चीजें हो तो गई, चलो ठीक है। अब जिनका ईयरली एग्जाम है उनका तो भाई थोड़ा लेट होगा, उनका अप्रैल लास्ट में, क्योंकि जब किसी यूनिवर्सिटी के सारे पेपर लगभग हो जाते हैं, ग्रेजुएशन का, पीजी का, इन सबका जब पेपर हो जाता है उसके बाद में ही बीएड का पेपर स्टार्ट होता है। तो आपका पेपर अप्रैल लास्ट में ही होगा या हो सकता है मई के स्टार्टिंग में हो। अब बात करते हैं कि भैया चाहे अप्रैल में हो चाहे मई में हो, समय तो बहुत कम मिला है, जनवरी फरवरी मार्च 3 ही महीने बचे हैं, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा मई अगर जाएगा तो 4 महीने समय हमारे पास बचे हैं, और 4 महीने में एक साल का पूरा सिलेबस कवर करना है हमको, कैसे पढ़ाई करें, क्या चीजें हैं। देखो तो इसके लिए आप लोग जो है सीरीज वगैरह कोई ले लीजिए, ठीक है, सीरीज ले लीजिए, क्योंकि आपको भी पता है वहां पर एमसीक्यू तो होगा नहीं कि जाके टिक मार दो सारी चीजें, वहां पर आपको एक्सप्लेन करना होगा, व्याख्या करना होगा, हर एक चीज लिखनी होगी आपको, तभी आपको नंबर मिलेंगे। और आपके बीएड के एग्जाम में प्रैक्टिकल का जितना योगदान होता है उससे ज्यादा योगदान आपके रिटर्न का होता है, जो आप लिख के आओगे वहां पर। तो अगर आप लोग बोलोगे तो मैं बुक्स की वीडियो बना दूंगा, कौन सी बुक आप ले लीजिए जिसमें से आप आराम से इजीली सारी चीजें आप कर सकते हो। लेकिन मैं तभी बनाऊंगा जब आप कमेंट करोगे कि हाँ सर मुझे बुक्स की वीडियो चाहिए, ठीक है, तो मैं बना दूंगा वीडियो। चलिए दूसरी चीज अगर मैं बात करूं कि तैयारी कैसे करनी, तो आज से ही आप लोग डेली चाहे एक ही क्वेश्चन याद करो, याद नहीं करना, बस उसको पढ़ लो, दिमाग में आप बैठाए रहो कि हाँ ये चीजें होती हैं, इस क्वेश्चन में मैंने ये चीजें पढ़ी थी, कोई याद नहीं कर सकता है। अब आप लोग बच्चे नहीं हो कि एज it is आपको वही चीजें लिखना है, वहां पर हर एक चीज जो है एग्जाम में आएगी, किस तरीके से आप बच्चों को पढ़ा सकते हो। यानी अगर आप मैथ्स हो, मैथ का अगर आप पेपर देने जा रहे हो तो वहां पर मैथ के एक ही दो क्वेश्चन, इक्के दुक्के क्वेश्चन आएंगे, बाकी आपको लिखना होगा कि आप बच्चों को मैथ पढ़ाने की कौन कौन सी विधियां बताएंगे जिससे मैथ उनको आसान लगे। तो आपको अपने शब्दों में वो सारी चीजें लिख देनी है, या कोई भी चीजें पेडागॉजी चीजें कि बच्चों को आप कैसे कराओगे अगर बच्चे हल्ला मचा रहे हैं या पढ़ने में कमजोर हैं, क्या क्या सुधार कर सकते हो आप उसमें, तो वो चीजें आपको बना के लिखनी है। और बना के आप तभी लिख पाओगे जब आपको अच्छे से आइडिया होगा कि हमें लिखना क्या है। तो आइडिया के लिए आप लोग एक कोई अच्छी सी बुक ले लीजिए, उन बुक को आप बिल्कुल पढ़ लीजिए, चैप्टर वाइज हर एक चीज जहां पर अच्छे से समझने वाली चीजें हैं वहां पर आप समझ लीजिए, जहां पर आप अगर आप कुछ पढ़े रहेंगे तो आप एग्जाम में बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी बहुत सारे बच्चे क्लास चलाने के लिए बोल रहे थे, तो इसमें क्लास चलाने में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये होती है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटी है आपके यहाँ पर यूपी में, सारी यूनिवर्सिटी नहीं चल सकती, क्लास कौन चलाए कैसे चलाए, बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए मैं तो कहता हूँ क्लास व्लास के चक्कर छोड़ो और अपने घर पर बुक लो और सेल्फ स्टडी सबसे बढ़िया है, आप आराम से करिए। कोई चीज दिक्कत आ रही तो अगर आपके पास कॉलेज कहीं आसपास है तो जाकर वहां पर आप पूछ लीजिए टीचर्स वगैरह से जो भी हैं। और बाकी जो रेगुलर क्लास कर ही रहे हैं आपको कुछ नहीं करना, जो वहां पढ़ाया जा रहा है आप वही को पढ़िए, उसी को कंठस्थ करिए, एग्जाम के लिए बहुत है। बाकी अगर आप लोग कहोगे कि सर आप यहाँ पर कोई बुक की एक वीडियो बना दीजिए जो मैं बुक ले लूं या कहां से मिलेगी, कैसे मिलेगी, तो मैं जरूर बना दूंगा। लेकिन मैं कमेंट का इंतजार करता हूं, जब तक 50 कमेंट नहीं हो जाएंगे बुक पर तब तक मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो इसीलिए जल्दी से बुक के लिए अगर चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। तो I hope आप लोग, हाँ, जो लोग नहीं जाते हो कॉलेज उनके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है वीडियो, इसीलिए मैंने बनाई है कि आप अपने कॉलेज कॉल करके पूछ लीजिए, क्योंकि कुछ कुछ यूनिवर्सिटियों के जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो आप पता कर लीजिए कि मेरी यूनिवर्सिटी में भरे जा रहे हैं या नहीं भरे जा रहे हैं, ठीक है। नहीं पता लगे आप एडमिशन करा के घर पे बैठे हो, वहां पर एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो भर दिया जाए। तो इतनी चीज थी और इससे ज्यादा मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होनी चाहिए आपको। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और हाँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें बताएंगे कि कैसे क्या करनी है, ठीक है। चलिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, और अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप प्लीज कमेंट कर दीजिए, आपकी जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट कर दिए जाएंगे, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।